हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ बारीक सीधी खड़ी रेखाएं, कुछ इस तरह की सीधी बारीक रेखाएं नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना काफ़ी अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, काफ़ी अच्छी नेचर ऐसे नेटिव की आपको देखने को मिलेगी। और थिकनेस की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, जिस वजह से नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी तर्जनी उंगली बहुत अच्छी लेंथ में है। लंबाई में इनकी यह तर्जनी उंगली इनकी सूर्य फिंगर यानी इस फिंगर के इक्वल पहुंचती हुई। इस तरह की लंबी बृहस्पति फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नॉलेज काफ़ी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज काफ़ी स्ट्रांग होती हैं। अध्यात्म की तरफ भी ऐसे नेटिव की रुचि आपको देखने को मिलेगी और दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर यहाँ पे नजर आ रही है। इस तरह की शनि फिंगर का होना दर्शाता है कि नेटिव बहुत मेहनती नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति डिसिप्लिन्ड होते हैं। एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य फिंगर लंबाई में काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट है। गुरु फिंगर यानी तर्जनी के इक्वल पहुंचती हुई। इस तरह की सूर्य फिंगर का होना एक बहुत अच्छे सोशल सर्कल को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति के भीतर काफ़ी अच्छी क्रिएटिविटी रहती है, आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे नेटिव की स्ट्रांग रहती हैं और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति थोड़े से रिस्क टेकर स्वभाव के भी देखे जा सकते हैं। इन लोगों की यह फिंगर लंबी होती है, ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते। कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेते हुए इनको देखा जा सकता है। ऐसे नेटिव कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग्स हैं। ऐसी जगह पर भी ऐसे व्यक्ति अपने धन को इन्वेस्ट करने की इच्छा रख सकते हैं। ओवरऑल फिंगर का लेंथ में होना काफ़ी अच्छा माना जाता है। इनकी मरकरी फिंगर की बात की जाए तो थोड़ी सी लो सेट होती हुई आप यहाँ पर देखेंगे। अगर हम फिंगर्स के नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कर्व बनता हुआ जो इंडिकेट करता है कि इनकी जो मरकरी फिंगर है थोड़ी सी लो सेट है और इस फिंगर का लो सेट होना नेटिव को थोड़ी शाई टाइप की नेचर देता है, थोड़ा हेजिटेशन भरा स्वभाव ऐसे व्यक्ति का आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन ओवरऑल अगर हम इस फिंगर की लंबाई की बात करें तो यह फिंगर लेंथ में काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट है, जिस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छे रहते हैं और इवन ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग देखने को मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले अगर हम इनके गुरु पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे यह एरिया यानी इनकी जो तर्जनी उंगली के नीचे का एरिया है काफ़ी उभरा हुआ है। गुरु पर्वत का इस तरह से उभरा हुआ होना और यहाँ पर इस तरह से क्रॉस का साइन बनना बहुत ही पॉजिटिव चिन्ह होता है। ऐसे नेटिव बहुत ही ज्ञानवान होते हैं, नॉलेजेबल होते हैं, दूसरों को हेल्प करने वाले और बहुत ही एक अच्छी पर्सनैलिटी के तौर पर ऐसे व्यक्ति को देखा जाता है। 40 के बाद की एज में पहुंचकर ऐसा व्यक्ति समाज में काफ़ी अच्छा मान सम्मान भी ज़रूर पाता है जिनका बृहस्पति माउंट प्रोमिनेंट हो। इसके अलावा आप देख पाएंगे यहाँ पर यह जो रेखा यहाँ से निकलकर ऊपर की तरफ पहुंच रही है, ऐसी लंबी रेखा का होना बहुत पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखा को प्रोग्रेस लाइन के नाम से जाना जाता है और जिनके हाथ में ऐसी प्रोग्रेस लाइन होती है ऐसे व्यक्ति अपनी नॉलेज के बल पर, अपनी अच्छी किस्मत के बल पर जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की पाने में ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। शनि की बात की जाए तो शनि का जो एरिया है यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ, जिसकी वजह से जीवन में संघर्ष भी रहता है। शुरुआती दौर में ऐसे व्यक्ति को काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना पड़ता है जिनका शनि का माउंट दब रहा हो। लेकिन अच्छी बात क्या है कि एक लंबी भाग्य रेखा यहाँ से चलने वाली यह रेखा आप देख पाएंगे कुछ इस तरह से इनके शनि माउंट तक पहुंचती हुई इस तरह की भाग्य रेखा का यहाँ पर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है वो भी काफ़ी अच्छी रहेगी और ऐसा व्यक्ति ओल्ड एज तक काम करता रहता है, कुछ ना कुछ सोर्सेस ऑफ इनकम ऐसे व्यक्ति के बने रहते हैं। आप यहाँ पर देख पाएंगे हल्की रेखाओं से आपको इस तरह से एक फिश नुमा आकृति बनती हुई भी इनके शनि माउंट के ऊपर नजर आएगी। यहाँ पर ऐसा चिन्ह बनना नेटिव की सिक्स सेंस और ऑकल्ट में रुचि को इंडिकेट करता है। ऐसा व्यक्ति जिस तरह से यह विद्याएं हैं जैसे palmistry है, एस्ट्रोलॉजी, टैरो कार्ड्स, न्यूमरोलॉजी और वास्तु जैसी विद्याएं हैं, ऐसी चीज़ों में भी रुचि रख सकता है और ऐसी किसी विद्या को सीखने की क्षमता भी ऐसे व्यक्ति के भीतर भरपूर होती है। आप देख सकते हैं इनका जो सूर्य का एरिया है हल्का सा दबता हुआ, शनि की भांति हल्का सा फ्लैट सूर्य माउंट यहाँ पर इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में यश मिलने में थोड़ी कमी रह सकती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता। और यहाँ पर एक से अधिक रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की पर्सनैलिटी मल्टीटास्किंग रहेगी। ऐसा व्यक्ति एक ही समय में कई काम करने की क्षमता रखता है और कई बार ऐसा व्यक्ति मल्टीटास्किंग तो होता है लेकिन किसी भी एक काम के ऊपर पूरा फोकस नहीं कर पाता, जिस वजह से कई बार जो प्रोग्रेस है उसमें भी देरी होती है और विघ्न पड़ता है। आप देख सकते हैं इनका जो मरकरी का माउंट है भले ही हल्का सा लो सेट है लेकिन उभरा हुआ, इस तरह से उठा हुआ मरकरी माउंट नेटिव को काफ़ी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स देता है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर कुछ ऐसी खड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी जिन्हें हम हीलिंग लाइंस के नाम से जानते हैं। यहाँ पर ऐसी रेखाओं का होना बहुत पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति एक बहुत अच्छे सलाहकार हो सकते हैं, कंसल्टेंट बन सकते हैं, जीवन में दूसरों की मदद करते रहते हैं अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की जो कैपेबिलिटी है वो ऐसे व्यक्ति के भीतर भरपूर रहती है। आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन को, यहाँ पर एक बहुत अच्छा विष्णु चिन्ह बनाती हुई हार्ट लाइन इनकी हथेली में आपको नजर आएगी। कुछ इस तरह से एक we type का सिंबल यहाँ पर बनता हुआ, इस तरह के चिन्ह का होना बहुत पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे व्यक्ति जिनके हार्ट लाइन के अंत पर विष्णु चिन्ह हो और यह जो विष्णु चिन्ह की ब्रांचेज हैं वो गुरु पर्वत तक पहुंच जाएं तो ऐसे व्यक्ति आदर्शवादी होते हैं। ऐसे नेटिव अगर अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलते रहें तो काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ज़रूर कामयाब होते हैं। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से, किसी तरह की चीटिंग या फ्रॉड के जरिए पैसा कमाने की कोशिशें जीवन में करे तो बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। इसलिए जिनके हाथ पर भी इस तरह का चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा यही सुजेस्ट करता हूं कि हमेशा सही रास्ते पर चलें, गलत रास्ता अख्तियार कर कर अपने भाग्य को खराब ना करें। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस और यहाँ पर थोड़ी शैलोनेस इस रेखा में आपको नजर आएगी, जो लगभग 60 के आसपास की एज, 55 से लेकर 60 के बीच में कुछ हेल्थ इश्यूज का सामना, ब्लड प्रेशर, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल जैसी दिक्कतें ऐसे व्यक्ति को आ सकती हैं जिनके हार्ट लाइन में इस तरह की शैलोनेस नजर आ रही हो। माइंड लाइन की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे लंबी मस्तिष्क रेखा, लेकिन बीच में आकर ओवरलैपिंग होती हुई इस रेखा में। यहाँ पर आप देखेंगे मिडल एज में चलकर कुछ तनाव और स्ट्रेस की स्थितियां भी इस तरह की रेखा की वजह से बनती हैं, लेकिन जब भी यह रेखा ऊपर की तरफ से शिफ्ट करती है तो ऐसा व्यक्ति और मजबूत होकर आगे निकलता है। लेकिन अगर इस रेखा के मिडल में ऐसी रेखा, ऐसा ओवरलैप बन रहा है तो यह इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज रहेगी लगभग 35, 36 से लेकर 45 के आसपास तक की एज में नेटिव को स्ट्रेस का सामना करना होगा, तनाव रह सकता है। लेकिन अगर इस रेखा की आगे की फॉर्मेशन को देखा जाए तो यह रेखा आगे काफ़ी स्मूथ है, तो आगे की एज काफ़ी बेहतर रहने की संभावनाएं रहेंगी। लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ मानसिक समस्याओं का सामना नेटिव को जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो जीवन रेखा है काफ़ी अच्छी लंबाई में है, लगभग इस एरिया तक यह रेखा थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ पहुंचती हुई, जो इंडिकेट करती है कि नेटिव की जो एज है लगभग 75 से लेकर 80 के बीच में रहने की संभावनाएं रहेंगी। और यहाँ पर आप देखेंगे बिल्कुल अंत में चलकर एक फिश नुमा आकृति आपको इनके इस एरिया पे केतु पर्वत के ऊपर बनती हुई नजर आ रही होगी। इस तरह के चिन्ह का होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। केतु माउंट के ऊपर अगर फिश का सिंबल बनता हुआ नजर आए तो यह नेटिव को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ देता है। ऐसा चिन्ह होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में कई बार अनअर्न्ड वेल्थ मिल सकती है, जिस तरह से शेयर मार्केट के जरिए, लॉटरी के जरिए, इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस के माध्यम से अनअर्न्ड वेल्थ मिलने की संभावनाएं जीवन में कई बार बनती हैं। लंबी दूरी की यात्राएं करने के मौके ऐसे व्यक्ति के जीवन में एक से अधिक बार मिलते हैं जिनके हाथ में इस तरह का चिन्ह बन रहा हो। जीवन रेखा को कुछ स्ट्रेस लाइंस काटती हुई भी आपको नजर आएंगे इस एरिया में, जिन्हें हम राहु रेखाएं कहते हैं। इनकी वजह से भी नेटिव को मिडिल एज में थोड़ा स्ट्रेस का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे उभरा हुआ शुक्र पर्वत, जिस वजह से जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलेंगी, लेकिन साथ ही साथ आपको काफ़ी सारी बारीक वरी लाइंस भी इनके शुक्र पर्वत के ऊपर नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना अच्छा नहीं माना जाता। जब इस तरह की रेखाएं और भी खड़ी रेखाओं से कटती हैं तो और भी अधिक दिक्कतें आती हैं। मैरिड लाइफ को लेकर, रिलेशनशिप्स को लेकर नेटिव को प्रॉब्लम्स का सामना अपने जीवन में करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें यहाँ पर इनके चंद्र पर्वत की, तो यह एरिया आपको हल्का सा साइड से वीक होता हुआ नजर आएगा, लेकिन काफ़ी सारी ट्रैवल लाइंस यहाँ पर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं यह रेखाएं जिनको हम यात्रा की रेखाएं या ट्रैवल लाइंस कहते हैं, ऐसी रेखाओं का इस एरिया में मौजूद होना जीवन में काफ़ी सारे ट्रैवल्स को इंडिकेट करता है। काफ़ी ज़्यादा घूमना फिरना ऐसे व्यक्ति के जीवन में रहता है जिनके हाथ पर ऐसी रेखाएं मौजूद हों। लेकिन चंद्र पर्वत के ऊपर काफ़ी अधिक रेखाओं का होना नेटिव की बेचैनी और एंग्जाइटी को भी इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति को बेवजह की चिंताएं, परेशानियां देती हैं और थोड़ा स्ट्रेस या तनाव इस तरह की रेखाएं होने की वजह से नेटिव के जीवन में अधिक रह सकता है। अब यहाँ पर देखेंगे अंगूठे पर इस एरिया में एक आई जैसी शेप बनती हुई, जिसे बुद्धाज आई का चिन्ह कहा जाता है, और हाथ में ऐसा चिन्ह हो तो नेटिव की सिक्स सेंस अच्छी होती है। यहाँ जैसे यहाँ पर आपको क्रॉस का चिन्ह नजर आ रहा है जो नेटिव को अध्यात्म की तरफ रुचि देता है, और ऐसा बुद्धाज आई का चिन्ह हो तो नेटिव की छठी इंद्री भी सक्रिय होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को हो सकता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीज़ों का आभास नेटिव को पहले से ही हो सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।